और जगदलपुर की तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं, जहां पर केंद्रीय गृह मंत्री amit shah पहुंच चुके हैं। जवानों को यहां पर श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए जिस तरीके से नक्सली हमला हुआ, मुठभेड़ हुई और 22 जवान हमारे शहीद हो गए, उन शहीदों की शहादत को श्रद्धांजलि देते हुए केंद्रीय गृह मंत्री amit shah नक्सलियों की इस तरीके से कायराना हरकत, पूरे देश में आक्रोश है। लेकिन जगदलपुर की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जहां पर शहीदों को नम आंखों से गृह मंत्री श्रद्धांजलि दे रहे हैं। इससे पहले गृह मंत्री ने साफ तौर पर यह कहा कि इस शहादत का बदला लिया जाएगा, ये शहादत बेकार नहीं जाएगी, ये कुर्बानी बेकार नहीं जाएगी और इसका बदला लिया जाएगा। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, श्रद्धांजलि अर्पित की जा रही है। आंखें नम हैं, लेकिन गुस्सा, आक्रोश उतना ही है। नक्सलवाद की जड़ बहुत पुरानी है। नक्सलवाद को खत्म करने के लिए बार-बार कोशिश की गई है, लेकिन उसके बावजूद नक्सलवाद अभी भी, अभी भी अपने पैर जमाए हुए है। और इसका ये हमने इस हमले में असर देखा है। हमने अपने बाईस, बाईस जवानों को खो दिया है जो शहीद हो गए हैं। ऐसे में श्रद्धांजलि जगदलपुर में उन्हें अर्पित की जा रही है। तस्वीरें हम आपको वहीं की दिखा रहे हैं। छत्तीसगढ़ में जिस तरीके से नक्सलियों ने घात लगाए, ये हमला किया, एक बार नहीं बार-बार, कई बार नक्सलियों ने अपने नापाक मंसूबों को अंजाम दिया है। हालांकि कई बार, कई बार किस तरीके से हमारे जवानों ने उनके नापाक इरादों को ध्वस्त किया है, उनके नापाक सोच को किस तरीके से बेनकाब किया है। लेकिन इस बार नक्सलियों ने पूरी प्लानिंग की हुई थी, बहुत साजिश यहां पर बड़ी रची हुई थी और हमने इस नक्सली हमले में अपने 22 जवानों को खो दिया है। गृहमंत्री amit shah इस वक्त जगदलपुर में पहुंचे हैं, वहां पर इन जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। और इसी के साथ गृहमंत्री ने ये बात कही, आश्वस्त उन शहीदों को, परिजनों को किया है जिन्होंने इस हमले में अपनी जान गंवा दी है, जो हमारे लिए, आपके लिए शहीद हो गए हैं, कि इसका बदला लिया जाएगा, उनको छोड़ा नहीं जाएगा, जिनकी वजह से हमने अपने 22 जवानों को खो दिया है। 31 जवान घायल हुए हैं, एक जवान अब भी लापता है। और ऐसे में साफ तौर पर यह संदेश गृहमंत्री ने दिया है, आश्वासन दिया है, इंसाफ उन परिजनों को मिलेगा। आश्वस्त उन परिजनों को किया है जिन्होंने अपने प्रिय को, जिन्होंने किसी ने अपने बेटे को, किसी ने अपने पिता को, किसी ने अपने भाई को, किसी ने अपने पति को इस नक्सली हमले में खो दिया है। देश इन शहीदों को सलाम करता है। ZEE Hindustan इन शहीदों को सलाम करता है, इनकी शहादत को सलाम करता है। दो तस्वीरें आपके सामने हैं। एक तरफ आप देखिए किस तरीके से श्रद्धांजलि दी जा रही है, जगदलपुर छत्तीसगढ़ की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, और दूसरी तरफ आप ये तस्वीरें जरा देखिए किस तरीके से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। ये देखिए, एक मां रो रही है, एक बेटी की आंखों में आंसू है, एक पत्नी की आंखें नम हैं, लेकिन यही, यही वो जज्बा है कि किस तरीके से अपनों को खोने के बाद, शहीद होने के बावजूद भी ये कहते हैं कि हम देश की सेवा करेंगे। और ऐसे में सवाल जो पूछा जा रहा था कि आखिर क्या इस पर कार्रवाई की जाती है, इस कायराना हरकत पर जो नक्सलियों ने की है, और ऐसे में गृह मंत्री ने साफ किया है कि ये कुर्बानी व्यर्थ नहीं जाएगी, हर कतरा कतरा का हिसाब होगा, उन नक्सलियों को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी होगी, मेरे जवानों की शहादत व्यर्थ नहीं जाएगी, गृह मंत्री ने ये बात कही है। और ऐसे में क्योंकि लगातार कार्रवाई की जा रही है नक्सलवाद को खत्म करने के लिए, एक बार नहीं तमाम, क्योंकि बहुत बहुत पुराने ये नक्सलवाद की जड़ें हैं, इसे खत्म करने के लिए तमाम ऑपरेशन चलाए जाते हैं किस तरीके से आप देखिए, लेकिन उसके बावजूद भी ये पूरी प्लानिंग के साथ, बड़ी साजिश के साथ, बहुत लंबे समय से ये जाल बिछाते हैं और किस तरीके से ये हमला करते हैं। ये बहुत बड़ा हमला, ये बहुत बड़ा हमला है। इससे पहले याद कीजिए, जब जब हमले हुए हैं कितनी बार इनके नापाक इरादों को बेनकाब किया है, इनके नापाक मंसूबों को पूरा नहीं करने दिया है। लेकिन इस बार इन नक्सलियों की जो हरकत थी, इससे तो देखिए तस्वीरें आपके सामने हैं। amit shah इन तस्वीरों में गृह मंत्री और शाह का प्रण यह है कि मेरे जवानों की जो शहादत है ये व्यर्थ नहीं जाएगी। ये बात साफ तौर पर amit shah कह चुके हैं। तो जो लाल सलाम है, जो लाल आतंकवाद है जिसे हम कहते हैं, इसका खात्मा किया जाएगा, इनको बख्शा नहीं जाएगा।
ये बात साफ तौर पर स्पष्ट हो चुकी है। हालांकि पूरा देश, पूरा देश ये कह रहा है कि उन नक्सलियों को जिन्होंने ये कायराना हरकत की है, उन नक्सलियों को जिनकी वजह से हमारे 22 जवान शहीद हो गए हैं, उनसे हिसाब कब होगा। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है, क्योंकि किसी ने अपने बेटे को खोया है, किसी ने अपने पिता को खोया है, किसी ने अपने भाई को खोया है, किसी की बुढ़ापे की लाठी कोई वो खो चुका है, कोई अपने घर का एक सहारा, इकलौता दिया जो किसी घर का था वो बुझ चुका है। सबकी आंखें नम हैं, लेकिन फिर से, फिर से यही कि लाल सलाम की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। ये संकल्प, ये प्रण गृह मंत्री ने लिया है कि व्यर्थ इन शहीदों की शहादत नहीं जाएगी, एक एक कतरे का, एक एक कतरे का हिसाब लिया जाएगा। उन नक्सलियों को हिसाब देना होगा जिन्होंने इस नापाक हरकत को अंजाम दिया है। उन नक्सलियों को जवाब देना होगा जिनकी वजह से बाईस जवान, 22 जवान हमारे शहीद हो गए, 31 जवान अभी भी घायल हैं, एक जवान अभी भी लापता है। और ऐसे में घायल जवानों से भी amit shah मिलेंगे, उनका हाल जानेंगे, अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक भी करेंगे। लगातार आप देख रहे हैं किस तरीके से बैठकों का दौर जारी है, वो पल पल पर वहां नजरें हर एक अपडेट ले रहे हैं। छत्तीसगढ़ के जगदलपुर में गृह मंत्री amit shah इस वक्त हैं और इसी के साथ आप उनकी व्यथा को समझिए। गुस्सा है, आक्रोश है, कार्रवाई की जाएगी, लेकिन आंखें आज हर किसी के नम हैं। और इसी के साथ श्रद्धांजलि अर्पित वो उन जवानों को कर रहे हैं। ये वो जवान हैं जिनकी वजह से हम आप, हम सब अपने घरों में सुरक्षित रहते हैं।
तो देखिए, जगदलपुर छत्तीसगढ़ पहुंचे हैं गृह मंत्री amit shah, शहीदों को श्रद्धांजलि यहां पर दी है। लेकिन बड़े सवाल यहां पर यह है कि वो जवान जिन्हों, जिन्होंने शहादत अपनी दी, वो बदला कब होगा और कतरे कतरे का हिसाब कैसे लिया जाएगा, ये बड़ा सवाल है। ये देखिए तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं। गृह मंत्री amit shah यहां पर पहुंचे हैं और जो लोग शहीद हुए, जो जवान शहीद हुए, उन्हें श्रद्धांजलि यहां पर दी है। कई जवान अब भी ऐसे हैं जो जख्मी हुए हैं। मेरे बेटों के खून का कतरा कतरे का हिसाब यहां पर होगा और जो शहादत है वो व्यर्थ नहीं जाएगी। देखिए, इसको समझने की कोशिश कीजिए कि कल भी गृह मंत्री amit shah ने इसको लेकर यह कहा था और इसको लेकर मीटिंग भी की थी, बैठक भी की थी, चर्चा भी की थी और इसको लेकर एक एक जांच पड़ताल का विषय इसको बताया था कि जिसने भी ये हिमाकत इस तरीके की की है उसे कड़ा जवाब दिया जाएगा और कतरे कतरे का हिसाब लिया जाएगा। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर जगदलपुर छत्तीसगढ़ पहुंचे हैं गृह मंत्री amit shah. ये सीधी तस्वीरें भी आपके टीवी स्क्रीन पर हैं। जवानों को श्रद्धांजलि दी है सलाम किया है उन जवानों को जिन्होंने देश की सुरक्षा हमेशा की, जिन्होंने हमेशा देश की सुरक्षा के लिए काम किया और जिन लोगों ने उनके साथ ऐसा किया, जिन नक्सलियों ने उनके साथ ऐसा किया, उन्हें बख्शा नहीं जाएगा। ये भी गृह मंत्री अमित शाह की ओर से पहले ही साफ कर दिया गया था। छत्तीसगढ़ के जगदलपुर से सीधी तस्वीरें हम आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं। गृह मंत्री अमित शाह यहां पर हैं श्रद्धांजलि देते हुए। देखिए तस्वीरों में श्रद्धांजलि देते हुए नजर आ रहे हैं उन जवानों को जिन्होंने शहादत अपनी दी, कुर्बानी दी। जगदलपुर छत्तीसगढ़ से सीधी तस्वीरें।
तो देखिए, तीन तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर है और ये तस्वीरें बहुत कुछ बयां करती हैं, क्योंकि ये इस साल का सबसे बड़ा हमला है, सबसे बड़ा हमला है। और ऐसे में तमाम सवाल जब खड़े होते हैं तो इसको लेकर, क्योंकि रिपोर्ट भी मांगी गई है, जांच भी इस पूरे मामले में की जाएगी कि आखिर क्या कहीं पर कोई चूक रह गई। हालांकि आपने ये सुना होगा, भूपेश बघेल ये पहले ही साफ कह चुके हैं कि आ, कोई चूक नहीं हुई है, लेकिन फिर आ, ये जो नक्सली थे इनकी हिमाकत इतनी कैसे बढ़ गई, कब से ये प्लानिंग कर रहे थे, कब से ये साजिश रच रहे थे, क्योंकि एक एक खून का जो कतरा है उसका हिसाब तो चाहिए और वो परिजन जिन्होंने अपनों को खोया है वो हिसाब मांग रहे हैं। और ऐसे में गृह मंत्री ने उनको आश्वासन दिया है कि हर एक खून के कतरे का हिसाब होगा।